हेलो दोस्तों, मैं हूं आपकी sakhi Rukku. Welcome to my channel. दोस्तों, उम्मीद करती हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी प्रेग्नेंसी भी बहुत ही हेल्दी और हैप्पी चल रही होगी। दोस्तों, जैसे ही महिला प्रेग्नेंसी कंसीव करती है तो उनके बीच में एक बहुत ही चर्चा का विषय होता है कि प्रेग्नेंसी में उन्हें क्या खाना चाहिए और क्या खाना उन्हें अवॉइड करना चाहिए। जैसे ही महिला कंसीव करती है उनकी जो क्रेविंग्स होती है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। हालांकि कुछ महिलाओं को प्रेग्नेंसी के दौरान खाने का मन ही नहीं करता है, लेकिन कुछ महिलाएं ऐसी होती है जिन्हें बहुत ज़्यादा भूख लगती है प्रेग्नेंसी में, और जब उन्हें भूख ज़्यादा लगती है तो तब उन्हें वही चीज़ें खाने का मन करता है जिसकी उन्हें क्रेविंग्स हो रही है। ख़ास तौर पर बात की जाए उन महिलाओं की जो पहली बार माँ बन रही है या फिर आपके पहले ट्राइमेस्टर की। प्रेग्नेंसी के पहली तिमाही में आपको बहुत ही अलग-अलग तरह की क्रेविंग्स और काफ़ी ज़्यादा क्रेविंग्स देखने को मिलेगी। जो चीज़ें गर्भवती महिलाओं को प्रेग्नेंसी के पहले खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं थी, वो चीज़ें भी उन्हें खाने की क्रेविंग्स हो सकती है। लेकिन प्रेग्नेंसी की पहली तिमाही से ही आपको किन चीज़ों से दूरी बना लेनी है, किन चीज़ों को आपको अवॉइड करना है, ये जानना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि अगर आप ऐसी चीज़ों का सेवन कर लेगी प्रेग्नेंसी में जो आपके बच्चे के लिए और आपके लिए अच्छा नहीं होगा, तो आपका बच्चा अच्छे से पनप नहीं पाएगा और आपके बच्चे का विकास अच्छे से नहीं हो पाएगा और आपका बच्चा हेल्दी नहीं हो पाएगा। तो अगर आप चाहती है कि आपके बच्चे का विकास अच्छे से हो, आपका बच्चा हेल्दी पैदा हो, तो आपको इन चीज़ों से दूरी बना लेनी है, इन चीज़ों को आपको अवॉइड करना है जो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और अगर आपको ये वीडियो देखने के बाद हेल्पफुल लगती है तो इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें। अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो मेरे पेज को फॉलो भी ज़रूर करें डेली ऐसी वीडियोस के लिए। तो दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। सबसे पहली चीज़ जो आपको प्रेग्नेंसी में अवॉइड करनी है, ख़ास तौर पर प्रेग्नेंसी की पहली तिमाही में, वो है कैफ़ीन। कैफ़ीन इस दौरान आपके बीपी को बढ़ा सकता है। इतना ही नहीं, ये आपके मूड को भी और ज़्यादा ख़राब करता है। जैसे कि प्रेग्नेंसी में आपको मूड स्विंग्स होते रहते हैं तो उसमें आपको और ज़्यादा दिक्कत हो सकती है। इसलिए प्रेग्नेंसी की पहली तिमाही में आपको कैफ़ीन का सेवन नहीं करना चाहिए, जैसे कि चाय, कॉफ़ी इत्यादि। वैसे तो इसे पूरी प्रेग्नेंसी में आपको नहीं लेना चाहिए, लेकिन अगर आपकी इसकी बहुत ज़्यादा आदत है तो आप दिन में एक ही कप इसे ले सकती हैं और प्रेग्नेंसी की शुरुआत में इसे अवॉइड ही करें जितना हो सके। दूसरा है दोस्तों पपीता, और ख़ास तौर पर कच्चा पपीता आपको अवॉइड ही करना है। आपको डॉक्टर भी यही सलाह देंगे कि आपको प्रेग्नेंसी कंसीव होने के बाद पपीते का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों पपीते में ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो आपके गर्भाशय में संकुचन पैदा कर सकते हैं, जिससे आपका गर्भपात यानी मिसकैरेज का खतरा बढ़ सकता है। हालांकि ये कहा जाता है कि जैसे ही आपका डिलीवरी का समय नज़दीक आ जाता है तब आपको गर्भाशय में संकुचन के लिए पपीते का सेवन करना चाहिए, लेकिन तब भी आपको डॉक्टर की सलाह एक बार ज़रूर लेनी चाहिए। तीसरी चीज़ है दोस्तों अंगूर।
अंगूर वैसे तो प्रेग्नेंसी में खाना काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद होता है, लेकिन काले अंगूर आपको नहीं खाने चाहिए, क्योंकि दोस्तों काले अंगूर में काफ़ी ज़्यादा मात्रा में एसिड्स होते हैं, इसलिए इन्हें खाने से आपको प्रेग्नेंसी में बचना चाहिए। चौथी चीज़ है दोस्तों, अगर आप प्रेग्नेंसी के दौरान शुगर ज़्यादा लेती है तो इससे भी आपको काफ़ी ज़्यादा परेशानियाँ हो सकती है। प्रेग्नेंसी में कई महिलाओं को जेस्टेशनल डायबिटीज़ की समस्या हो जाती है। कई महिलाओं का ब्लड शुगर लेवल बढ़ जाता है अगर आप शुगर का ज़्यादा सेवन करती है तो। और इतना ही नहीं, मोटापे का भी एक बड़ा कारण शुगर को बताया गया है। और अगर आपको प्रेग्नेंसी में डायबिटीज़ की समस्या हो जाती है या फिर मोटापा आ जाता है तो इससे आपकी नॉर्मल डिलीवरी होने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आ सकती है। इसलिए आप प्रेग्नेंसी में चीनी का कम इस्तेमाल करें। चीनी को रिप्लेस करके आप गुड़ का इस्तेमाल कर सकती हैं या फिर आप मिश्री का इस्तेमाल भी कर सकती हैं। और अगर आप गुड़ का इस्तेमाल करती है तो ये आपको खून बढ़ाने में और आपके खून को साफ करने में भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। पांचवी चीज़ जिसका आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है वो है नमक। प्रेग्नेंसी में नमक का इंटेक आपको बहुत ज़्यादा नहीं करना है। प्रेग्नेंसी में अगर आप ज़्यादा मात्रा में नमक का सेवन करती है तो इससे आपको हाई बीपी की समस्या हो सकती है, जो कि प्रेग्नेंसी में आपके लिए बहुत ही बुरी कंडीशन हो जाती है। ऐसे में अगर आपको हाई बीपी की समस्या हो जाती है तो आपको बार-बार यूरिन बनेगा और जो भी आपकी बॉडी में इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स रहेंगे वो जल्दी-जल्दी बाहर निकल जाएंगे। तो इसलिए आपको नमक का सेवन तो करना है, लेकिन कम से कम मात्रा में करना है और हो सके तो आप सेंधा नमक का इस्तेमाल करें और सफ़ेद नमक से आपको बचना चाहिए। छठी चीज़ है दोस्तों, कच्चे स्प्राउट्स। वैसे तो प्रेग्नेंसी के दौरान स्प्राउट्स खाना काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद होता है, लेकिन अगर आपका प्रेग्नेंसी का शुरुआती दौर चल रहा है तो आपको कच्चे स्प्राउट्स खाना अवॉइड ही करना चाहिए, क्योंकि इससे आपकी जो पाचन क्रिया है कहीं ना कहीं धीमी पड़ जाती है और आपको एलर्जी का सामना भी करना पड़ सकता है। और अगर कच्चे स्प्राउट ज़्यादा दिनों के हो तो ये आपको इन्फेक्शंस भी दे सकते हैं, क्योंकि इनमें बैक्टीरिया पनपने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं और ऐसे में आपको मिसकैरेज होने का खतरा भी बढ़ जाता है। तो इसलिए आप स्प्राउट्स को अच्छे से पकाकर ही खाएं। सातवीं चीज़ है दोस्तों, जंक फूड। जैसे कि इस दौरान आपकी क्रेविंग्स बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और कई बार आपको तली भुनी हुई चीज़ें, ज़्यादा मसाले वाली या फिर चटपटी चीज़ें खाने का मन करेगा। लेकिन अगर आपका प्रेग्नेंसी का पहला तिमाही चल रहा है तो आपको इन सभी चीज़ों से बचना चाहिए, क्योंकि दोस्तों जंक फूड आपको अनहेल्दी बनाते हैं और प्रथम चरण में जो आपके बच्चे का विकास हो रहा है वो कम पड़ जाता है, विकास अच्छे से नहीं हो पाता है। और जो जंक फूड होते हैं इसमें केमिकल्स का भी इस्तेमाल किया जाता है, इसलिए आपको इसका सेवन करने से बचना चाहिए। तो इन सारी चीज़ों में से दोस्तों कुछ चीज़ें आपको लिमिट में लेनी है और कुछ चीज़ों को तो आपको पूरी तरह से अवॉइड ही करना है। तो आप इन चीज़ों को फॉलो ज़रूर करें और अपने आप को और अपने बच्चे को हेल्दी बनाएं और अपनी डिलीवरी को आसान बनाएं। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। फ्रेंड्स, मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, stay healthy, stay happy and thanks for watching.